बच्चों, आप देखेंगे एक ब्लॉक को मैं इधर रख देता हूं, ये ब्लॉक है। अब ये ब्लॉक है और मैं इस सरफेस को अभी स्मूथ कर रहा हूं, ये पूरी तरह से स्मूथ है। इस पर मैं एक Force लगा रहा हूं, देखो मैंने Force लगा दिया, अब Force को हटा दिया, जो मैंने इसको वेलोसिटी दे दिया वो वेलोसिटी से वो जा रहा है। अब ये कंटिन्यू मोशन को करेगा, क्योंकि अब इसके वेलोसिटी को रोकने वाला, इसको डिस्टर्ब करने वाला कोई भी Force नहीं है। मैं सब चीज दिखा दे रहा हूं। अभी देखो इस पर कोई Force नहीं लग रहा है, लेकिन एक कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है। नाउ अब मैं यहाँ एक फ्रिक्शन प्रोड्यूस कर रहा हूं, जरा देखेंगे। अब ये रुक गया है, ये पूरी तरह से रुक गया है। ठीक है बच्चों, अब मैं क्या करता हूं कि इस पर देखेंगे ये अब रफ सरफेस है, ये रफ सरफेस है। फ्रिक्शन के बारे में हम सपोजेड कुछ नहीं जानते हैं, ये सरफेस रफ है। I think roughness के बारे में तो हम लोगों ने सुना ही होगा, अक्सर बोलते हैं कि अरे कितना रोड खराब है, टायर खराब हो जाएगा, तो ये रफ सरफेस है। अब मैं पुनः एक Force लगाता हूं, देखो Force लगाया लेकिन चला नहीं, जरा देखो Force लगाया लेकिन ये चला नहीं, और Force लगा रहा हूं, देखो ये ऑब्जेक्ट मूव नहीं किया। देख आप एक चीज ध्यान से देख रहे होंगे, ध्यान से देख रहे होंगे कि ये जो आदमी है राइट डायरेक्शन में Force अप्लाइड कर रहा है 79 न्यूटन का, और लेफ्ट डायरेक्शन में भी Force लग रहा है 79, वो फ्रिक्शन Force है। मैं इस पर कोई Force नहीं लगा रहा हूं, देखो कोई फ्रिक्शन Force नहीं आया। फ्रिक्शन Force तभी आया जब यहाँ मोशन की टेंडेंसी है, देखो और मैं बढ़ा रहा हूं, और जैसे जैसे मैं Force को लगाए जा रहा हूं एक्सटर्नल Force, वैसे वैसे फ्रिक्शनल Force बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। देखो अभी देखो सम ऑफ Force जीरो है, मतलब अभी भी इस पर नेट Force नहीं लगा है, मतलब इसका स्टेट चेंज नहीं होगा। अब जरा देखो, अब देखो इस पर 6 न्यूटन का Force लग रहा है टुवर्ड्स राइट, इसका मतलब फ्रिक्शन Force से ज्यादा हो गया है अप्लाइड Force, और ये एक्सेलेरेट हो चुका है, और एक्सेलेरेट। अब मैं Force हटा दे रहा हूं, ये पुनः रुक जाएगा। अच्छा, मैं Force अभी राइट की तरफ लगा रहा था, अब मैं लेफ्ट के डायरेक्शन में लगा रहा हूं, देखो लगा रहा हूं, मैं लगा रहा हूं, देखो चलना शुरू कर दिया। अगर कम लगाऊंगा, ये देखो अभी नहीं चल रहा है, नेट Force जीरो। सो जब रफ सरफेस पर किसी ऑब्जेक्ट को रखते हैं हम लोग, तो जब सरफेसेस कांटेक्ट में आते हैं तो एक Force लगता है, और वो Force हमेशा along the surfaces in contact लग रहा है, जो इसके बीच जो मोस-, रिलेटिव मोशन होने जा रहा है या जो रिलेटिव मोशन की टेंडेंसी है, ये उसका अपोज कर रहा है। और जैसे जैसे हम लोग एक्सटर्नल Force को बढ़ा रहे हैं, ये देखो फ्रिक्शन Force भी बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। एक ऐसा समय आएगा कि इसका वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगा। देखो अब कितना भी Force बढ़ाओ, ये Force, फ्रिक्शन Force चेंज नहीं हो रहा है। तो इसी बात पर आज हम लोगों को डिस्कस करना है बच्चों, राइट। तो चलिए हम लोग आगे लेके चलते हैं इस क्लास को।